जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 7 जून 2021 के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि वाले लोगों के लिए आज 7 जून का दिन कैसा रहेगा, इस दिन ग्रह नक्षत्रों की स्थिति आपके लिए किस तरह के परिवर्तन इस दिनचर्या में लेकर आई है, जानेंगे पूरे दिन के बारे में, आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में। तो वीडियो को अंत तक देखें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो आज अगर ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है और चंद्रमा की स्थिति देखें तो चंद्रमा जो है वो मीन राशि में है। अब यहाँ जो स्थिति होने वाली मेष राशि में, चंद्रमा मे, मेष राशि में स्थित है, तो आपके तीसरे भाव में चंद्रमा उपस्थित है। बाकी ये जो दिन होगा ये आपके लिए कुछ अच्छे नए मार्ग आपको दिखाएगा, जहां आप अपनी किस्मत आजमा सकते हैं, आप उन्नति के रास्ते पर चल सकते हैं। जो आप अपने कामकाज करने के लिए तैयारी करेंगे, अपने व्यापार के कार्यों को पूरा करने की तैयारी करेंगे, वो आपने बिना किसी रुकावट के पूरे हो जाएंगे, जिससे मन में प्रसन्नता का भाव भी रहेगा। लंबे समय से कोई रुके हुए कार्य थे तो वो भी पूरे हो जाएंगे। अगर आपने किसी को धन उधार दिया हुआ है तो वो वापस मिल सकता है। इस दौरान आर्थिक स्थिति मजबूत रहने की बनी हुई है। आप अपने दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कुछ खर्चा भी करने वाले हैं। और अगर आपने कुछ दिनों से कोई संपत्ति खरीदने का मन बना रखा है कि आपको कोई संपत्ति खरीदनी है, तो उसके लिए भी ये दिन काफ़ी अच्छा साबित होने वाला है, क्योंकि सोमवार का दिन है, भगवान शिव का दिन है, तो आप अपनी इस जो एक संपत्ति खरीदने का उसके लिए भी ट्राई कर सकते हैं। आर्थिक पक्ष निश्चित रूप से मजबूत रहेगा। स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स को अपने जो टीचर्स हैं, जो आपके सपोर्टिव हैं, उनका पूरा पूरा सहयोग आपको मिलने वाला है। साथ में कुछ आगे बढ़ने के लिए कुछ नई चीज़ें भी आपके सामने आएंगी, कुछ नए अवसर भी आपके सामने आएंगे। जीवन साथी से आपको सुख की प्राप्ति होगी। पैसे कमाने के मौके तो मिलेंगे ही मिलेंगे। कुछ लोगों से मिलकर या कुछ अपने दोस्तों से मिलकर कामकाज के मामले में आपको अच्छे नए आइडियाज़ मिल सकते हैं और आप उन पर जल्द ही काम भी कर शुरू करना चाहेंगे। शाम का समय बच्चों के साथ अच्छा बीतेगा, घर परिवार के साथ अच्छा बीतेगा, सुख शांति में समय बीतेगा। तो ये दिन कुल मिलाकर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा रहने वाला है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।